Hey guys, this is Neeraj and you're watching Qtricks 2.0। स्वागत है आप सभी का Qtricks के इस ऑफिशियल चैनल Qtricks 2.0 पे। और आज है sixty seventh day Uttarakhand D.El.Ed 2024 की प्रवेश परीक्षा का। उम्मीद कर रहा हूँ कि आप इस क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे और बढ़िया तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो इस सीरीज़ के साथ हम लोगों ने टारगेट किया था कि हम आने वाले Uttarakhand deled की परीक्षा में 50 में से 50 स्कोर करेंगे। वही हम लोग उसी टारगेट को लेकर चल रहे हैं। बहुत ही जल्द ये नवरात्रि का टाइम जाने दीजिए, हम नोटिफिकेशन का वेट कर रहे थे, आपको पता है अगर अक्टूबर तक नोटिफिकेशन नहीं भी आती है तब भी हम लोग एटलीस्ट रीजनिंग स्टार्ट कर देंगे और बाकी सब्जेक्ट जो जीके है उत्तराखंड का वो भी स्टार्ट करने वाले, ठीक है। तो आज की क्लास शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे ज़रूर क्लिक। और अगर आपको बेसिक maths पढ़नी है तो बेसिक maths के जो टॉपिक्स हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, वहाँ पे जाके आप बिल्कुल ईजीली बेसिक maths को पढ़ सकते हैं, ठीक है। और अगर किसी को कोई डाउट होता है तो उस पर्टिकुलर वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। आप भले ही किसी भी बैकग्राउंड के हो, maths के हों, बायो के हों, आर्ट्स के हों, कॉमर्स के हों, आपको डेफिनेटली maths आ जाएगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास आज के पहले क्वेश्चन के साथ। तो जो आज का पहला क्वेश्चन है हमारा वो है, किसी छात्र को भिन्न का सात बट्टे नौ ज्ञात करने को कहा गया, उसने भूलवश उस भिन्न को सात बट्टे नौ से भाग कर दिया तथा ठीक से आठ बट्टा इक्कीस अधिक भिन्न प्राप्त की, सही उत्तर ज्ञात करिए। देखिए अब देखो, जैसा कि मैंने पहले ही कहा है कि जो maths है ना आपके Uttarakhand deled की, वो कहीं से भी पूछ सकता है कोई। आ, वैसे तो हम लेके चलते हैं कि सिक्स, सेवन, एट्थ और नाइन्थ। कल एक स्टूडेंट ने पूछा था कि सर बताइए कौन सी बुक खरीदें हम। कोई बुक परचेस करने की या करने की आपको ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप जो वीडियोज़ हैं दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट की वीडियोज़ आ रही है, इनको पढ़ते रहिए और नोटिफिकेशन आने के बाद जो रेगुलर एक एक घंटे की क्लासेस चलेंगे उनको पढ़ते रहिए। उसमें हम आपको प्रैक्टिस करने के लिए शीट्स भी प्रोवाइड करेंगे, उन प्रैक्टिस शीट को करिएगा तो डेफिनेटली आपको हेल्प, ठीक है। किसी छात्र को किसी भिन्न का सात बट्टे नौ ज्ञात करने को कहा गया, उसने भूलवश उस भिन्न को सात बट्टे नौ से भाग कर दिया तथा ठीक से आठ बट्टे इक्कीस अधिक भिन्न प्राप्त किया, तो सही उत्तर ज्ञात करें। अब इस क्वेश्चन को करने का जो तरीका होगा, हमें कुछ नहीं, बिल्कुल सिंपल जैसा क्वेश्चन बोल रहा है ना वैसे हम करेंगे। ध्यान दीजिएगा, previous year में आया हुआ क्वेश्चन है तो इंपॉर्टेंट है। हम ये मान के चल रहे हैं कि जो भिन्न है, सही उत्तर नहीं, हम मान रहे हैं कि भिन्न जो है वो एक्स अपॉन वाई है, सही उत्तर तो अलग होगा। अब क्या बोला गया, किसी छात्र ने उस भिन्न का सात बट्टे नौ ज्ञात करने को कहा गया, तो एक्चुअली क्या निकालने के लिए बोला, actually into seven by nine करने के लिए कहा गया। यानी अगर उस भिन्न को हम एक्चुअली सही करता वो तो कितना आता हमारा आंसर, हमारा आंसर आता seven x upon nine y, ठीक है। लेकिन उसने किया क्या, उसने उस भिन्न को सेवन बाई नाइन से डिवाइड कर दिया। तो डिवाइड का क्या मतलब है, डिवाइड का मतलब है कि उसने एक्स बाई वाई इस डिवाइड को चेंज करके नाइन बाई सेवन कर दिया, यानी गलत जो आंसर आया वो हमारा आया नाइन एक्स अपॉन।
यानी अगर सही आंसर हम करते तो हमारा आंसर आता seven x upon nine, this is our right answer, ये हमारा राइट आंसर है, ठीक है, और ये हमारा गलत आंसर है। तो आप देखेंगे कि जो गलत आंसर है वो ज़्यादा है, मोर है, ठीक है। कैसे? क्योंकि डिनोमिनेटर अगर छोटा है तो नंबर बड़ा होगा, ठीक है। कितना ज़्यादा है वो निकालने के लिए क्या करेंगे भाई, डेफिनेटली हमको दिख रहा है कि अगर हमने गलत किया है तो ये ज़्यादा आया है, कितना ज़्यादा आया है उसके लिए हम क्या करेंगे, इससे इसको माइनस कर देंगे। बेसिकली जो गलत संख्या हमारी आई है nine x upon seven y, इसमें से माइनस करेंगे seven x upon nine y को, ठीक है, समझ में आया। एलसीएम कितना हो जाएगा, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री वाई, ठीक है। तो सेवन है यहाँ पे, तो सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री होता है ना, नाइन नाइन ज़ा eighty one x minus nine seven ज़ा सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन एक्स। ये तो सबको क्लियर होगा। अब एटी वन में से आपको फोर्टी नाइन माइनस करना है, नौ दस ग्यारह दो आ गया, और सात में से चार गया तीन, यानी thirty two x upon sixty three y. अब ये हमने क्या निकाला, दोबारा समझिएगा। जब उस बच्चे ने, उस छात्र ने सही आंसर वो निकालता तो आंसर आता seven x upon nine y. अगर उसने गलत आंसर निकाला तो उसका आंसर आया nine x upon seven y. तो एक्चुअली कितना अधिक आया, thirty two x upon sixty three y. Question के अकॉर्डिंग जो है हमारा, जो हमने इक्वेशन बनाई उसके अकॉर्डिंग इतना अधिक है, लेकिन जो हमें क्वेश्चन में दिया गया है वो दे रखा है कि आठ बट्टे इक्कीस अधिक है। कितना अधिक है, आठ बट्टा इक्कीस, यानी एट अपॉन ट्वेंटी वन ज़्यादा है। तो ये भी ज़्यादा की वैल्यू है एक्स अपॉन वाई की फॉर्म में, और ये भी ज़्यादा की वैल्यू है। इसका क्या मतलब है कि ये दोनों वैल्यू सेम है, यानी हम क्या करेंगे, हम thirty two x upon sixty three y की वैल्यू को एट अपॉन ट्वेंटी वन के इक्वल रख देंगे। सिंपल सी बात है ना, दोनों वैल्यू एक ही तो हुई, ये भी ज़्यादा कितना ज़्यादा है वो इक्वेशन की फॉर्म में है और ये एग्जैक्ट फॉर्म में है, ठीक है। इतना क्लियर है सभी को। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम x अपॉन वाई की वैल्यू निकाल देते हैं। तो x अपॉन वाई की वैल्यू आपकी हो जाएगी कितनी, एट अपॉन ट्वेंटी वन, और इंटू यहाँ पे सिक्सटी थ्री हो जाएगा और नीचे इंटू थर्टी। इसको अब हम कट कर सकते हैं, ट्वेंटी वन से आप कट करोगे तो ट्वेंटी वन थ्री ज़ा और ये हो जाएगा एट फोर ज़ा, ठीक हो गया। यानी जो x अपॉन वाई की वैल्यू आ गई वो हमारी आ गई थ्री अपॉन फोर। कितनी आ गई, थ्री अपॉन फोर आ गई। तो अगर x अपॉन वाई की वैल्यू थ्री अपॉन फोर है तो ये संख्या है। देखिए ऑप्शन में ना देखो कितना कंफ्यूज करते हैं आपको एग्जाम में। ऑप्शन में आपको दे रखा है कि ऑप्शन है थ्री बाई फोर, तो गलती से इसमें टिक मत करके आ जाना। क्यों? क्योंकि हमसे क्वेश्चन पूछा गया है सही उत्तर ज्ञात करिए, आपसे वो संख्या नहीं पूछी गई है, आपसे वो भिन्न नहीं पूछा गया है। अगर यहाँ पे वो आपसे ये भिन्न पूछता तो आप थ्री बाई फोर पे टिक करके आते, लेकिन यहाँ पे आपसे भिन्न नहीं पूछा है, यहाँ पे आपसे पूछा सही उत्तर क्या है, और सही उत्तर क्या था हमारा seven x upon nine y हमारा सही उत्तर था। तो एक्स अपॉन वाई कितना है, थ्री अपॉन फोर, और इसको सेवन अपॉन नाइन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री थ्री ज़ा हो जाएगा, ये हो जाएगा सेवन अपॉन फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यानी सात बट्टे बारह, ऑप्शन नंबर सी हम।
ठीक है, क्लियर है ना इतना? होपफुली समझ में आया होगा, बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं था। स्टेप बाय स्टेप स्टेप अगर अगर करेंगे तो कोई दिक्कत आपको नहीं, ठीक है, समझ में आया ना? अगर किसी को इस क्वेश्चन में डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो अगला क्वेश्चन है हमारा वो हमसे क्या कह रहा है कि एक बॉडमास का क्वेश्चन है। तो जो लोग बिल्कुल भी मैथ्स से आ, बिल्कुल रिलेट नहीं करते हैं उनको मैं बता दूं ये क्वेश्चन पक्का आएगा एक नया क्वेश्चन, ठीक है। B O D M A S का क्वेश्चन होता है ये बॉडमास। तो बॉडमास का रूल हमसे क्या कहता है कि पहले आपको ब्रैकेट सॉल्व करना है। ब्रैकेट का मतलब पहले छोटा ब्रैकेट, फिर आपका मझला ब्रैकेट यानी करली ब्रैकेट, और फिर आपको बिग ब्रैकेट अगर हो तो उसको सॉल्व करना है। उसके बाद अगर किसी क्वेश्चन में सारी चीज़ें हैं तो पहले आप ब्रैकेट सॉल्व करोगे, फिर अगर ऑफ आया, ऑफ का मतलब का, हिंदी में अगर का लिखा हुआ है तो आप उसको सॉल्व करोगे, फिर आप डिवीजन को सॉल्व करोगे यानी भागा को सॉल्व करोगे, फिर आप मल्टीप्लिकेशन यानी गुणा को सॉल्व करोगे, फिर आप एडिशन को सॉल्व करोगे और फिर आप सब्सट्रैक्शन को। अगर इस क्वेश्चन को हम ध्यान से देखें तो हमें पहले क्वेश्चन को लिख लेना चाहिए क्योंकि यहाँ पे आपको विजिबिलिटी थोड़ी छोटी आ रही होगी। तो मैं क्वेश्चन को लिख लेता हूँ, one plus three upon two divided by two upon seven into four upon three plus four, ठीक है, पहली bracket eight minus four into आठ का एक बट्टा चार माइनस वन ब्रैकेट क्लोज और प्लस का one upon two curly bracket close. अब इसको सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए जैसा कि पहले क्या कहा मैंने, पहले मैंने कहा कि पहले आपको ब्रैकेट सॉल्व करना है। सबसे पहले छोटा ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। तो अगर हम ध्यान से देखें कि छोटे ब्रैकेट के अंदर क्या है, छोटे ब्रैकेट के अंदर ये वाला पोर्शन है। तो अब छोटे ब्रैकेट के अंदर फिर से हम बॉडमास का रूल अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो छोटे ब्रैकेट के अंदर अंदर अगर हम बॉडमास का रूल अप्लाई करेंगे तो पहले क्या सॉल्व करेंगे, का। अब देखो यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है कि भाई पहले हम फोर एट थर्टी टू कर देता हूँ मैं, नहीं ऐसा नहीं करना है, पहले का को सॉल्व करना है। और का का मतलब भी इनटू ही होता है, लेकिन पहले हम सॉल्व इसको करेंगे, पहले हम फोर एट थर्टी टू नहीं करेंगे, ठीक है। तो अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो मैं इसको अलग से रफ में सॉल्व करूंगा, एट माइनस फोर इंटू एट का वन बाई फोर यानी one by four of eight, four से माइनस वन, तो फोर से इसको कट करेंगे हम, फोर टू ज़ा एट आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा eight minus four into two minus one. तो अब आपने पहले ऑफ सॉल्व किया तो डिवीजन आता है, उसके बाद ओ के बाद डिवीजन यहाँ पे है नहीं, फिर मल्टीप्लिकेशन आता है नहीं, फिर आप इसको सॉल्व करोगे, यानी एट माइनस फोर टू ज़ा एट माइनस वन, तो एट माइनस एट आपका कट गया यानी जीरो हो गया, बचा हमारा माइनस वन, यानी जो इस स्मॉल ब्रैकेट के अंदर है इस पूरी की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस का वन हो गई। ये समझ में आ गया सबको? तो इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ क्योंकि हमारे पास ऐसे क्वेश्चन के लिए जगह कम होती है। तो इसकी पूरी वैल्यू क्या आ गई, माइनस का वन आ गई, करली ब्रैकेट वो स्मॉल ब्रैकेट खत्म हो गया, माइनस वन और प्लस का वन पे वन अपॉइंट टू बचा, कौन सा, ये वाला वन अपॉइंट, ये हो गया आपका करली ब्रैकेट। ठीक है, बाकी इसको हम एज इट इज ऐसे ही लिख देंगे, one plus three upon two divided by two upon seven into four upon three और प्लस का।
अब हमने क्या सीखा कि हमें फिर ये वाला ब्रैकेट सॉल्व करना है, ठीक है। और यहाँ पे अगर कुछ नहीं है तो इसका मतलब इंटू है, तो पहले ये वाला ब्रैकेट सॉल्व करेंगे तो minus one plus one by two, इसको अलग से सॉल्व कर लो अगर यहाँ पे मैं करना चाहूँ तो minus one plus one by two, इसके नीचे आप वन मानेंगे, टू एलसीएम लेंगे, वन टू ज़ा टू यानी माइनस का टू और प्लस का वन, तो हो जाएगा माइनस का वन अपॉन, यानी इस पूरे की जो वैल्यू होगी, इस पूरे की जो वैल्यू हो जाएगी वो माइनस का वन अपॉन टू हो जाएगी, ठीक है। चलिए करते हैं इसको, one plus three upon two divided by two upon seven four upon three plus का फोर इंटू का माइनस वन बाई टू, ठीक हो गया। अब हमें क्या पता है कि भाई ब्रैकेट हमारे सॉल्व हो गए, अब हमारा डिवीजन बचता है, यानी सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिवाइड वाले को सॉल्व करेंगे, यानी हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे। मैं यहाँ पे जो हमारा रफ स्पेस है वो मैं यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ, three by two into three by two है, ये आपका कितना हो गया थ्री अपॉन टू। ये divided by two by seven है, तो डिवाइड का क्या मतलब है, अगर डिवाइड के सिंबल को हमें चेंज करना है तो उसको इंटू में करके जो बाद वाला नंबर है उसको रिवर्स कर देते हैं, तो ये हो जाता है सेवन अपॉन टू, ठीक है। तो कितना हो जाएगा सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन अपॉन फोर, यानी इस पूरे की वैल्यू कितनी हो गई ट्वेंटी वन अपॉन फोर हो गई, यानी हो गया आपका one plus twenty one upon four into four upon three plus का, अच्छा इसको ना सीधे माइनस कर लो आप, क्योंकि माइनस इंटू माइनस हो जाएगा ये, माइनस और टू से इसको काट दो, टू टू ज़ा फोर, ठीक है, यानी माइनस का कितना हो गया टू वन ज़ा टू हो गया, माइनस का टू हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस वाले पोर्शन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इस वाले पोर्शन को सॉल्व करने के लिए फोर से फोर कट गया और थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन हो गया, ठीक है, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन हो गया, ठीक, ये हो गया। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं अलग से, तो ये आपका हो जाएगा वन प्लस सेवन माइनस, तो वन प्लस सेवन कितना होता है एट, एट माइनस टू, यानी हमारा आंसर हो गया, कितना हो गया, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर। तो होपफुली क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल डिफिकल्ट वाले क्वेश्चंस मैं नहीं करवा रहा हूँ। इवन देखो कितना आसान क्वेश्चन है, तो मैं बार बार रिकमेंड कर रहा हूँ, अगर कोई आर्ट्स या कॉमर्स बैकग्राउंड का है तो उन वीडियोस को जाके पढ़ो, डेफिनेटली आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। और तब भी अगर समझ में नहीं आता तो कमेंट सेक्शन में बता देना कि सर अलग से पढ़ा दो, तो मैं अलग से भी पढ़ाने के लिए तैयार हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो जी बढ़ते हैं अगले क्लास की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा है, समान आयतन के दो ग्लास क्रमशः आधे और तीन चौथाई दूध से भरे हैं, बाद में उनमें पानी मिलाकर उन्हें लबालब भरकर एक बर्तन में उड़ेल दिया जाता है। इस बर्तन में दूध और पानी से क्या अनुपात है? ठीक है, तो बेसिकली हमारे पास दो ग्लास हैं, ठीक है, कितने ग्लास हैं, दो ग्लास। चलो दो ग्लास बना लेते हैं। ये हो गया हमारा ग्लास और ये हमारा हो गया।
ठीक है, दो ग्लास हैं। तो पहला जो ग्लास है वो आधा भरा हुआ है और दूसरा जो है तीन चौथाई दूध से भरा हुआ है। मतलब इसमें क्या है, दूध और पानी है बेसिकली, क्या है, दूध और पानी है, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग हमको चीज़ें करनी है, क्वेश्चन को करना है। तो देखो कई बार क्या होता है ना, ऐसे क्वेश्चन में हम एक्स मान लेते हैं कि जो पूरा भरा है वो एक्स भरा हुआ है। हम एक्स नहीं मानेंगे, हमें रेशियो में जब आंसर करना है तो हम एक्स नहीं मानेंगे कि एक्स में हमारा क्वेश्चन कॉम्प्लिकेट होगा। हम एक ऐसा नंबर मानेंगे कि जो हमारा दूध और पानी आ जाए वो एग्जैक्ट नंबर आ जाए, ठीक है। जैसे आधा भरा हुआ है, अगर मान लो कि मैं मान लेता हूँ कि इसमें पूरा दूध और पानी का जो मिश्रण है वो कितना है, आठ लीटर है। मैं मान लेता हूँ कि आठ लीटर, क्यों माना मैंने भी आपको समझ में आ जाएगा। आठ लीटर मैंने मान लिया। अगर आठ लीटर मैं मान रहा हूँ तो क्या बोला है कि आधा दूध से भरा हुआ है, तो अगर आधा दूध से भरा हुआ है तो इसका मतलब चार लीटर इसमें दूध होगा और बाकी चार लीटर इसमें पानी होगा। ये मिल्क हो गया और ये पानी हो गया, मिल्क और वाटर हो गया। सिमिलरली मैं मिल रहा हूँ भाई, दोनों में समान है ना, दोनों में समान आयतन, आयतन समान बोला है तो दोनों में आठ लीटर आठ लीटर मान ले रहा हूँ मैं, इसमें भी आठ लीटर है। तो क्या बोला है कि इसमें तीन चौथाई दूध है। अगर आप आठ का तीन बट्टे चार करोगे तो चार दूनी आठ, दो तिया कितना आएगा, छः आ जाएगा, यानी इसमें सिक्स लीटर का मिल्क हो गया। क्यों मैंने एट लिया समझ में आया, क्योंकि ये जो नंबर है ना हमारा, ये एग्जैक्ट आ गया नंबर यहाँ पे। अगर हम एक्स लेते तो क्या करते, एक्स बाई टू आ रहा होता या थ्री एक्स बाई फोर आ रहा होता, कितना डिफिकल्ट होता सॉल्व करना। तो ये सिक्स आ गया, तो बेसिकली वाटर कितना होगा, ये आपका वाटर हो गया दो लीटर। यानी पहले ग्लास में आठ लीटर अगर पानी आता है तो चार लीटर उसमें से दूध है और चार लीटर उसमें पानी है। सिमिलरली दूसरे में भी आठ लीटर अगर आता है टोटल कैपेसिटी, तो आठ छः लीटर आपका दूध है और दो लीटर आपका पानी है। समझ में आ गया इतना, ठीक है। जैसा जैसा क्वेश्चन में दिया था वैसा वैसा हमने कर लिया। आगे बढ़ते हैं। बाद में उनमें पानी मिलाकर उन्हें लबालब भर कर एक बर्तन में उड़ेल दिया जाता है। अब देखो सिंपल सी बात है, ये पानी पहले से था नहीं, जो इसमें ये चार लीटर पानी मैंने लिखा ना, ये था नहीं, ये तो बाद में हमने डाला है। पहले क्या बोला, सिर्फ दूध से भरा है, मतलब आठ लीटर में से थोड़ा सा मैं मैंने पहले क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा नहीं, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। देखो ध्यान से, ये आधा इसमें क्या है, आठ में से चार लीटर दूध है, इसमें आठ में से छः लीटर दूध है, तो बाकी पानी से भर देना है। यानी अगर चार लीटर दूध से भरा हुआ है तो बाकी चार लीटर आपका पानी से भर दिया हमने। इसमें अगर छः लीटर दूध से भरा हुआ है तो इसमें हमने क्या करा, दो लीटर हमने पानी से भर दिया। क्या बोला है, लबालब बर्तन में उड़ेल दिया जाता। अब एक नया बर्तन लिया गया, उस बर्तन में ये वाला भी डाल दिया गया और ये वाला भी डाल दिया। तो इस बर्तन में दूध का पानी से क्या अनुपात होगा, तो भाई दूध चार लीटर ये हो गया, छह लीटर ये हो गया, यानी दस लीटर तो हमारा इस बर्तन में दूध गिराया गया, प्लस चार लीटर और दो लीटर, छह लीटर इसमें हमारा क्या गिराया गया, पानी गिराया, ठीक है, नहीं दस और छः सोलह लीटर।
यानी ये आपका मिल्क हो गया, ये आपका वाटर हो गया। रेशियो निकालना है आपको मिल्क टू वाटर का, यानी टेन अपॉन सिक्स, यानी टू फाइव ज़ा और टू थ्री, आंसर हो जाएगा आपका फाइव रेशियो थ्री। बहुत ध्यान से इन क्वेश्चंस को करना है क्योंकि ऑप्शन में थ्री रेशियो फाइव भी है, कंफ्यूज मत हो जाना, बहुत ध्यान से पढ़ना है। दूध का पानी से बोला गया, अगर पानी का दूध से बोला जाता तो आप थ्री रेशियो फाइव करते। ठीक है, इजी क्वेश्चन है ना, होपफुली समझ में आया होगा। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो अगला हमारा प्रश्न है वो है, एक वस्तु में लागत मूल्य, यानी एक वस्तु के लागत मूल्य यानी क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस और विक्रय मूल्य का जो अनुपात है वो बीस अनुपात इक्कीस है, तो प्रतिशत लाभ ज्ञात करिए। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। तो प्रतिशत लाभ ज्ञात करने के लिए हमको प्रतिशत लाभ का फॉर्मूला आना चाहिए, जो मैं कई बार बता चुका हूँ, यानी प्रॉफिट Percentage का फॉर्मूला होता है profit upon cost price into hundred, ठीक है। यानी लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बट्टा क्रय मूल्य गुणा सौ। अब क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात दे रखा है, यानी कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस कितना है, ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी एक्स मान लीजिए और इसको ट्वेंटी वन एक्स मान लीजिए। तो अगर S P twenty one X है और सी पी एक्स है तो प्रॉफिट कितना होता है, प्रॉफिट की वैल्यू क्या होती है, लाभ बराबर होता है S P minus C P, यानी विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। तो प्रॉफिट बराबर हो जाएगा twenty one X minus twenty X, यानी प्रॉफिट की वैल्यू आपकी आ गई ट्वेंटी एक्स में से ट्वेंटी वन एक्स में से ट्वेंटी एक्स माइनस करेंगे तो एक्स आ जाएगा। तो प्रॉफिट Percentage आपको निकाल देना है यहाँ पे, यानी एक्स अपॉन कॉस्ट प्राइस कितना है, twenty x into x x cut गया, ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड आ गया, यानी फाइव परसेंट प्रॉफिट हुआ है इस केस में, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका ठीक है। क्लियर है ना? चलो होपफुली क्वेश्चन समझ में आया होगा। बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। एक क्वेश्चन है आपके सामने, यदि किसी संख्या की एक तिहाई का सातवां भाग पंद्रह है तो उस संख्या का दो बट्टे पांच भाग क्या होगा? बड़ा आसान क्वेश्चन है। किसी संख्या, कोई संख्या एक्स मान लेते हैं, उसका एक तिहाई यानी उसका वन बाई थ्री का सातवां भाग यानी सेवेंथ पार्ट यानी वन बाई सेवन, उसकी वैल्यू फिफ्टीन है, तो उस संख्या का दो बट्टे पाँच निकालना है। तो पहले उस संख्या को निकाल लीजिए, तो एक्स बराबर हो जाएगा पंद्रह गुणा तीन गुणा सात, क्योंकि यहाँ पे ये डिनोमिनेटर है तो उधर आके न्यूमरेटर बन जाएगा, यानी इधर अगर हर है तो उधर आके अंश बन जाएगा। ये एक्स हो गया। इसको सॉल्व मत करिए क्योंकि आपको ये आंसर नहीं निकालना है, आपको क्या निकालना है, दो बट्टे पाँच यानी x into two by five आपको निकालना है, यानी इसको इंटू टू बाई फाइव कर लेंगे, fifteen into three into seven into two upon, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन हो गया, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन और एटीन इंटू सेवन आपका होता है वन ट्वेंटी, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आप, ठीक, क्लियर है ना आज के जितने भी क्वेश्चन मैंने कराए। तो होपफुली आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो में जो क्लासेस हैं उसमें बने रहिएगा। और प्लीज़ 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 मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, वीडियोस को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा जितना शेयर करोगे उतना हमारे लिए भी अच्छा है, है ना। मैंने वादा किया आप लोगों से हर चीज़ यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपर आपके सारे सब्जेक्ट dled की हम प्रिपरेशन कराएंगे, ठीक है। थोड़ा सा मुझे टाइम कम मिल पाता है क्लासेस लेने का, तभी थोड़ा बहुत कभी कभी, हालांकि इस सीरीज़ को बिल्कुल मैंने डिसकंटिन्यू उन्होंने दिया है, पंद्रह अगस्त से लगातार ये सीरीज़ चल रही है, रोज़ वीडियोज़ आ रही हैं, ठीक है। होपफुली आपको वीडियो अच्छी लग रही होंगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और जिन बच्चों को maths पढ़नी है, बिल्कुल बेसिक से पढ़नी है, वो जो है बेसिक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से पढ़ सकते हो। और अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है, किसी क्वेश्चन में कोई दिक्कत होती है, डाउट है, तो आप जो है जा सकते हो लेट्स maths डॉट इन पे और वहाँ पे जाके क्वेश्चन को पूछ सकते हो, ठीक है, मुझसे पूछ सकते हो, वहाँ पे मैं क्वेश्चन का आंसर करता हूँ। Thank you so much for watching, bye bye and.